तो कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है K C ACADEMY में। पढ़ते हैं Current Affairs. आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व दूरसंचार और सूचना सोसाइटी हर साल कब मनाया जाता है दोस्तों? तो हर साल हमारा सत्रह मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है दोस्तों? सत्रह मई को। भौगोलिक रूप से दूर होने के बावजूद दुनिया जुड़ी है, क्योंकि आज हम तकनीकी का उपयोग करते हैं। समय एक समय एक ही समय पर कई कई लोगों से जुड़ सकते हैं। ठीक है, भौगोलिक रूप से कहीं भी हो और तकनीकी यानी दूरसंचार के कारण, दूरसंचार की सहायता से हम एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं। इस बार का क्या थीम था दोस्तों, ये भी जान लेते हैं। Connect 2030 I C T S for the sustainable development goals. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में विरोध के रूप झंडे को जलाने का प्रतिबंध लगाया है? दोस्तों झंडे जलाने के ऊपर प्रतिबंध लगाया है जर्मनी ने। ठीक है, जर्मनी ने विरोध के तरीके के रूप में झंडे जलाने का प्रतिबंध लगा दिया है। इससे घृणा, क्रोध और आक्रामकता को उत्तेजित करने के लिए एक अधिनियम के रूप में नामित किया है। ठीक है, बुंडेस्टैग जो जर्मन के सांसद हैं, सॉरी बुंडेस्टैग जो जर्मन सांसद है, ने एक कानून पारित किया है जो विदेशी देशों को झंडे को जलाने को दंडनीय अपराध बनाता है। क्या बनाता है दोस्तों? किसी भी कंट्री के फ्लैग को आप जलाते हैं तो वहाँ पे दंडनीय अपराध है, क्योंकि इस कानून का उल्लंघन करने वालों को तीन साल तक कारावास मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, हाल ही में भारत सरकार ने मनरेगा के लिए मनरेगा के लिए कितने आवंटित किए हैं दोस्तों? चालीस हजार करोड़ रुपए मनरेगा के लिए आवंटित किया गया है। ठीक है दोस्तों, राष्ट्र सरकार ने ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के अतिरिक्त चालीस हजार रुपये आवंटित किए हैं, सॉरी चालीस हजार करोड़ रुपए आवंटित करने की घोषणा की है, जिसे घर लौट लौट रहे प्रवासी श्रमिकों को रोजगार प्रदान करने में मदद करेगा। ठीक है, आर्थिक प्रोत्साहन पैकेज की पांचवी और अंतिम किस्त की घोषणा कल हुई है दोस्तों। उन्होंने कहा है, वित्त मंत्री ने कहा है, मनरेगा के लिए आवंटन पहले बजट कितना था? पहले बजट इकसठ हजार करोड़ रुपए था और उससे ऊपर चालीस हजार करोड़ रुपए और बढ़ा दिया गया। तो दोस्तों अब कितना हो गया? एक लाख दस हजार रुपये हो गए हैं, एक लाख दस हजार करोड़ रुपए हो गया है। ठीक है, और इसमें एक न्यूज़ और है कि पहले कितना था दोस्तों, सौ दिन के लिए कंपलसरी था कि नहीं सौ दिन की ड्यूटी मिलेगी उसमें, अब हो गया है दो सौ दिन के लिए। ठीक है दोस्तों, इसे ध्यान रखना, अब कितनी हो गई है, दो सौ दिनों के लिए हो गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने एक वर्ष के लिए अपना वेतन कितना परसेंट त्यागने का निर्णय लिया है दोस्तों? तीस परसेंट त्यागने का निर्णय लिया है। क्या किया है? तीस परसेंट त्यागने का निर्णय लिया है। वो कहाँ जाएगा? पीएम केयर फंड में। ठीक है दोस्तों, कोविड नाइन्टीन राहत उपाय के लिए उन्होंने अपना सैलरी का तीस परसेंट जो है हर महीने पीएम केयर फंड में चला जाएगा, ठीक है। जो हमारे प्रेसिडेंट होते हैं राष्ट्रपति जी, उनकी सैलरी पाँच लाख है। वाइस प्रेसिडेंट है उनकी सैलरी चार लाख रुपए है। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, उनकी सैलरी दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये पर मंथ है। गवर्नर ऑफ स्टेट, जो गवर्नर ऑफ स्टेट होते हैं उनकी तीन लाख पचास हज़ार रुपये होती है। जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी सीजीआई जो होते हैं उनकी सैलरी दो लाख अस्सी हज़ार रुपये होती है पर मंथ, ठीक है दोस्तों, इसे ध्यान रखना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य ने बुजुर्ग सुरक्षा के संदेश को फैलाने के लिए मिशन ग्रैंड केयर शुरू किया है? कौन सा दोस्तों? मिशन ग्रैंड केयर शुरू किया है दोस्तों, केरल है जो मिशन ग्रैंड केयर शुरू किया है, ठीक है। इसमें इसको चालू किसने किया? कुदुम्बश्री मिशन ने ग्रैंड केयर योजना पे बड़े पैमाने पर जागरूक कार्यक्रम चलाया है, जो राज्य में बुजुर्गों और विदेश और अन्य स्थानों से आने वाले, ठीक है, जो अपने राज्य के बुजुर्ग हैं उनकी भी, जो विदेशों से आ रहे हैं उनकी भी, और जो अन्य स्थानों से यानी एक दूसरे एक स्टेट से दूसरे स्थान तक स्टेट तक आने वाले और जाने वाले बुजुर्गों की देखभाल के लिए ये प्राथमिकता देगा, ठीक है। कुटुंबश्री महिला स्वयं सहायता समूह शुरू से ही राज्य में कोविड नाइन्टीन जागरूकता गतिविधियों का आधार रहा है, ठीक है दोस्तों। केरल में पहले से ही ये अवेयरनेस फैलाने में सबसे आगे रही हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारत सरकार ने ऑपरेशन ग्रीन्स को कहाँ तक विस्तारित करने का निर्णय लिया है? दोस्तों ऑपरेशन ग्रीन्स में हमारी फल और सब्जियां सारी इंक्लूड हो रही हैं, ठीक है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने घोषणा की है कि ऑपरेशन ग्रीन को पाँच सौ रुपये, पाँच सौ करोड़ रुपए अतिरिक्त कोष के साथ विस्तारित किया जाएगा, ठीक है। पहले ये सब फल और सब्जियां नहीं थी, अब फल और सब्जियां, टमाटर, प्याज, आलू, ये सभी और फलों को तक बढ़ाया जाएगा, ठीक है। इसमें सारा इंक्लूड होके आ जाएगा, ठीक है। इस योजना में सरप्लस से घाटे वाले बाजारों में परिवहन पर 50% की सब्सिडी और कोल्ड स्टोरेज सहित भंडारण पे भी 50% की सब्सिडी की उप-, सुविधा उपलब्ध होगी, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्वचालित मार्ग भारतीय रक्षा कंपनियों में एफडीआई की अनुमति दी है। कितने परसेंट एफडीआई की अनुमति दी है दोस्तों? चौहत्तर परसेंट एफडीआई की अनुमति दी है। भारतीय रक्षा विनिर्माण क्षेत्रों को खोलने की दिशा में एक बड़े कदम में सरकार ने विदेशी कंपनियों को स्वचालित मार्ग के माध्यम से भारतीय रक्षा कंपनियों में बहुमत हिस्सेदारी की अनुमति दी है, ठीक है दोस्तों। यह घोषणा की है सरकार स्वामित्व वाले ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की कॉर्पोरेट किया जाएगा, ठीक है। एफडीआई का पहले कितना था? उनचास परसेंट था, अब उनचास परसेंट से बढ़ा के अब चौहत्तर परसेंट कर दिया है, ठीक है।
निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय रियल एस्टेट डेवलपमेंट काउंसलिंग को काउंसलिंग के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों राजेश गोयल जी हैं जिन्हें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। ये किसके जी जी हैं? एसोसिएशन ऑफ महानिदेशक यानी डीजी नियुक्त किया गया है। इससे पहले हिंदुस्तान सॉरी इससे पहले गोयल हिंदुस्तान फ्रीबैक लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधन निदेशक के रूप में सेवारत थे। ठीक है, जुलाई के अंत तक भारत में कितने राफेल फाइटर जेट आने वाले हैं? दोस्तों बेस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फाइटर जेट जो है जुलाई के अंत तक हमारे पास चार आ जाएंगे। ठीक है, भारत और फ्रांस दोनों देशों में कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण दो महीने की देरी के बाद फ्रांस ने इस साल जुलाई के अंत तक पहले चार राफेल विमान प्रदान कर देगा। ठीक है, और इसके लिए वह तैयार है। ठीक है, इससे पहले विमान की डिलीवरी मई अंत तक होने वाली थी। ठीक है, इससे पहले फ्रांस ने बोला था कि हम मई लास्ट तक राफेल विमान डिलीवर कर देंगे, तो कोरोना वायरस के चलते यहाँ पे डिले हो गया है दो महीने का। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा राफेल के बारे में जान लेते हैं। राफेल कितनी की डील हुई थी दोस्तों? उनसठ हज़ार करोड़ रुपए की। कितने प्लेन थे उसमें? थर्टी सिक्स राफेल थे फाइटर प्लेन। कितने में? उनसठ हज़ार करोड़ रुपए में। इसकी खासियत क्या क्या है वो भी देख लेते हैं दोस्तों। ये इसकी स्पीड है one point eight by seven fifty K T दोस्तों, मतलब इसका अगर किलोमीटर में कन्वर्ट करते हैं आप तो दो हज़ार दो सौ बाईस दशमलव छः किलोमीटर पर आवर। ठीक है, और इसके सीधे यानी 90 डिग्री पे इसकी हाइट जाए अगर उड़ा उड़ाता है कोई तो ये पचास हज़ार फीट तक एकदम सीधे 90 डिग्री पे उड़ सकता है। और इसमें सबसे वो है कि Rafale can fly a range 37 kilometre. ठीक है, एक बार उड़ान भरेगा तो सैंतीस सौ किलोमीटर ये रन अप करके आ जाएगा। ठीक है, इसमें क्या क्या है? डुव इसमें double jet fighter aircraft engine है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं हमारा। हाल ही में सेबेस्टियन वेटल ने एफ वन सीजन के अंत में अपनी एफ वन टीम छोड़ने की घोषणा की है। वह निम्नलिखित में से किस टीम के स्टार एफ वन चालक हैं? तो दोस्तों जो फरारी के चालक हैं वह फरारी छोड़ने का निर्णय कर लिए हैं। ठीक है, चार बार विश्व चैंपियन रहे इस सेबेस्टियन वेटल 2020 फार्मूला वन सीजन के अंत में फेरारी को छोड़ देंगे। कब छोड़ देंगे दोस्तों?
जो इस बार का फरारी वो है फार्मूला वन का रेस है, इस बार करने के बाद वो छोड़ देंगे, ठीक है। सेबेस्टियन वेलेट ने 2015 में फेरारी में एफ वन की सबसे पुरानी और सबसे ग्लैमरस टीम के साथ खिताब जीतने वाले माइकल शुमाकर के नक्शे कदम पर चल, चलने के लिए शामिल हुए थे। किसके कहने पर शामिल हुए थे दोस्तों? माइकल शूमाकर के, ठीक है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुंडेसलीगा में कोरोना वायरस महामारी के दौरान परिवर्तन के साथ वापसी होगी। बुंडेसलीगा डैश का एक प्रमुख फुटबॉल लीग है। तो दोस्तों ये जर्मनी का है, जो क्या नाम है इसका? बुंडेसलीगा। जर्मनी का बुंडेसलीगा कोरोना वायरस महामारी को रोकने के लिए लगाए गए देशव्यापी लॉकडाउन फिर से शुरू करने के लिए तैयार है। ठीक है दोस्तों, क्या करने के लिए है? फिर से शुरू करने के लिए तैयार है। ठीक है, जो 2019-20 सीजन का मैच शेष रह गया था वह 16 मई से 16 मई 2020 से किक स्टार्ट किया गया है, यानी फिर से री स्टार्ट किया गया है। ठीक है, सरकार के, सरकार डैश के व्यापक सॉरी परि, परिव्यय के साथ समुद्री और अंतर्देशीय मत्स्य पालन के विकास के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना शुरू करेगी। दोस्तों कितने का शुरू करेगी? बीस हजार करोड़ रुपए। किसके लिए? मत्स्य पालन के लिए। ठीक है, उसमें देख लेते हैं कितना कितना और कहाँ है। बीस हजार करोड़ रुपए मत्स्य पालन के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के लिए शुरू करेगी। इसमें से ग्यारह हजार करोड़ रुपए, कितना दोस्तों? ग्यारह हजार करोड़ रुपए समुद्री, अंतर्देशीय मत्स्य और जलीय कृषि गतिविधियों में लगाए जाएंगे। कहाँ कहाँ लगाए जाएंगे दोस्तों? समुद्री, अंतर्देशीय मत्स्य और जलीय कृषि गतिविधियों के लिए। जबकि नौ हजार करोड़ रुपए बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए, जैसे मछली पकड़ने वाले बंदरगाह, कोल्ड चेन और बाजार में काम आने, यानी वहाँ से मछली पकड़े, उसे स्टोरेज किए और स्टोरेज करने के बाद मार्केट में ला रहे हैं, उसके लिए कितना खर्च होगा दोस्तों? नौ हज़ार करोड़ रुपए। ठीक है, इसमें इनका कहना है कि लगभग पचपन लाख से अधिक व्यक्तियों को रोजगार मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में pan India electronics agriculture trading portal E N A M कहाँ तक पहुंच गया दोस्तों? एक हज़ार मंडियों तक पहुंच गया है। ठीक है, pan India electronic agriculture trading portal यानी ई ई एन ए एम अठारह राज्यों और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में एक हज़ार मंडियों तक पहुंच गया है। ठीक है, E N M E N A M lockdown के दौरान सामाजिक दूरी के लिए एक उपकरण बनाया गया है। ठीक है, किसके लिए बनाया गया है दोस्तों? सामाजिक दूरी के लिए एक उपकरण बनाया गया है। राज्य में ई एन ए एम जैसे वर्चुअल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को बढ़ावा दे रहे हैं, जिससे ऑनलाइन मोड में मोड के माध्यम से सुनिश्चित व्यापार उत्पादन और व्यापार से निपटने में मानव हस्तक्षेप कम हो रहा है। ठीक है, महत्वपूर्ण दिन देख लेते हैं दोस्तों। वर्ष 2020 के लिए अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 18 मई। दोस्तों आज 18 मई है, आज ही के दिन विश्व संग्रहालय दिवस यानी museums for the equality diversity and inclusion. ठीक है दोस्तों, इसका नाम थोड़ा सा टेढ़ा है, याद रख लेना। ठीक है, विश्व अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस। ठीक है, विश्व एड्स टीका दिवस भी आज ही मनाया जाता है। ठीक है, पर्यावरण का देख लेते हैं। 16 मई 2020 को बंगाल की खाड़ी में बना चक्रवात, जो अभी हाल ही में न्यूज में था, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश को पार करेगा, उस चक्रवात का नाम क्या है दोस्तों? उसका नाम है उमपुन चक्रवात। क्या नाम है? उमपुन चक्रवात। ठीक है, कुछ राष्ट्र से रिलेटेड देख लेते हैं। डिजिटल या ऑनलाइन शिक्षा के लिए बहुपद्धति से प्रवेश के लिए भारत सरकार का नया कार्यक्रम है। तो दोस्तों पीएम ई विद्या जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कल स्टार्ट किया है ऑनलाइन एजुकेशन के लिए। ठीक है, राष्ट्रीय आपदा प्राधिकरण यानी एनडीएमए की स्थापना 2005 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? नई दिल्ली। प्रधानमंत्री उज्ज्वल योज, उज्ज्वला योजना का शुभारंभ कब हुआ था दोस्तों? याद है आप लोगों को? मई 2016 में हुआ था। 1 मई 2016 को हुआ था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का शुभारंभ। ठीक है, रियल एस्टेट विनियामक प्राधिकरण यानी रेरा या रियल एस्टेट विनियम और विकास का अधिनियम लागू होगा कब से? 1 मई 2016 से लागू हुआ है। बार काउंसिलिंग ऑफ इंडिया का स्थापना हुई है कब दोस्तों? 1961 में हुई है। कब हुई है? 1961 में हुई है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका भी मुख्यालय नई दिल्ली है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस यानी आईसीओएम की स्थापना दिवस है 1946। कब है दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय परिषद कब स्थापना कब हुआ था? 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस, फ्रांस में। ठीक है, एड्स और एचआईवी के तो आप लोगों को सभी को नाम पता है। ठीक है, इसी के साथ हमारी क्लास ओवर होती है। I hope आप लोगों को क्लास पसंद आई होगी। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों।